एक बहुत ही सही लाइन है कि मित्र सिर्फ साथी ही नहीं बल्कि सारथी भी होना चाहिए। हाँ, पर ऐसे मित्र यानी कि ऐसे दोस्त ढूंढने के लिए काफ़ी मेहनत भी करनी होती है और ये इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि किसी को भी अकेले रहना पसंद नहीं है। इसी वजह से हम दूसरे लोगों को ढूंढते हैं, हम दोस्त बनाते हैं ताकि हम अकेले ना रहें। लेकिन दोस्त बनाने के लिए हमें ये भी जानना होगा कि उनसे बात कैसे करनी चाहिए। कुछ लोगों में बात करने का नेचुरल टैलेंट होता है, उन्हें किसी भी सिचुएशन में छोड़ दीजिए और वो बात करके अपना रास्ता निकाल ही लेंगे। हालांकि कई लोगों को ऐसा करना मुश्किल लगता है। तो ये समरी उन लोगों की मदद करेगी जिन्हें इसकी ज़रूरत है। इसमें आप body language और ये आपकी conversation यानी बातचीत में कैसे मदद करती है इस बारे में जानेंगे। आप ये भी देखेंगे कि कैसे सवाल पूछने से आपकी बातचीत स्मूथ हो सकती है। आप जान पाएंगे कि कैसे आप लोगों के करीब जा सकते हैं और उन्हें अपने करीब आने दे सकते हैं। आप लोगों के नाम याद रखने के कुछ आसान तरीके भी सीखेंगे। आप सीखेंगे कि कैसे बातचीत को अच्छे से आगे बढ़ाया जा सकता है। और अगर आपको लगता है कि दोस्त बनाना बहुत ही मुश्किल है तो अब आपको ऐसा महसूस नहीं होगा। इस समरी में आप ये भी जानेंगे कि लोगों से बातें करते समय आपको किन बातों से बचना चाहिए और आखिर में आप गुड बाय कहना भी सीखेंगे, जो कि काफ़ी मुश्किल काम है। एक Conversation को सही तरीके से ख़त्म करने से दोबारा मिलने के चांस बढ़ जाते हैं और दोस्ती करने का मौका भी मिलता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप साहनी आपके साथ और summary for you पर आज की समरी है how to start a conversation and make friends, जिसके राइटर है Don Gabor. तो आइए इस जर्नी को शुरू करते हैं। पहला चैप्टर है फर्स्ट कॉन्टैक्ट body language. बात करना भी एक कला है, एक आर्ट है। इसमें मास्टरी हासिल करना मुश्किल है, फिर भी अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो यह ज़िंदगी भर आपके साथ रहता है, क्योंकि किसी भी Conversation में बस बात करना ही सबसे इम्पोर्टेंट स्किल नहीं है, बल्कि हमें अपनी body language को बरकरार रखने की ज़रूरत है। अच्छा और ओपन body language लोगों को आपकी तरफ आकर्षित करता है, लेकिन एक क्लोज body language उन्हें दूर कर देता है। बात करते समय हाथ खुले रखना और आगे की तरफ झुककर बात करना ओपन body language के एग्जाम्पल है। आप सोफन मेथड का इस्तेमाल करके अच्छी body language को मेंटेन कर सकते हैं। सोफन का मतलब है smile, open arms, forward lean, touch, eye contact और नोट।
इन सभी टेक्निक्स की वजह से आप आसानी से बातचीत कर पाएंगे। सोफन के बारे में समझने के लिए हमें मैरी की कहानी जाननी होगी। मैरी एक शर्मीली लड़की है, उसका कोई दोस्त नहीं है। वो हमेशा फैमिली गैदरिंग और पार्टी में अकेले ही रहती थी। वैसे ये बात हमेशा उसे बहुत परेशान करती थी और इस वजह से वो खुद से नफरत करने लगी। लेकिन मैरी खुद को बदलना चाहती थी, वो दोस्त बनाना चाहती थी। सोफन के बारे में जानने के बाद उसने इसे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करना शुरू किया। सोफन में एस का मतलब है स्माइल। आप जो भी बोओगे वही काटोगे। यही चीज़ लोगों के साथ बातचीत करने पर भी अप्लाई होती है। अगर आप किसी से मिलते समय उसे तेवर दिखाते हैं तो बदले में वो भी आपको तेवर दिखाएगा। क्या आपको नहीं लगता कि उनसे इस तरह बात करना मुश्किल होगा? लेकिन अगर आप मुस्कुरा कर लोगों से मिलते हैं तो वो भी मुस्कुराएंगे। इससे आपको और सामने वाले इंसान दोनों को अंदर से अच्छा महसूस होगा। मैरी ने भी यही किया। खुद को बदलने के लिए उसने लोगों से मुस्कुराते हुए मिलना शुरू किया और ये काम कर गया। मुस्कुराने से इंसान को यह महसूस होता है कि आपने उस पर ध्यान दिया है। वे पॉजिटिव महसूस करते हैं और बदले में आपकी ओर देखकर मुस्कुराते हैं। इससे उन्हें लगता है कि आप उन्हें पसंद करते हैं। तो अपनी मुस्कुराहट के साथ साथ एक फ्रेंडली मैसेज भी जोड़ दें, जैसे कि मुस्कुराएं और कहें, वाह आज तो आप बहुत अच्छे लग रहे हैं। उसके बाद आप एक अच्छी बातचीत की शुरुआत कर सकते हैं। ओ का मतलब है ओपन आर्म्स। मैरी जब भी पार्टी में जाती थी तो उसने ध्यान दिया कि होस्ट हमेशा खुली बाहों से सबका welcome करता था। मैरी को एहसास हुआ कि इस हाव भाव से उसे कितना अच्छा महसूस होता है। बस इससे उसे ऐसा लगता है कि उसकी वहां पर ज़रूरत है। तो मैरी को समझ में आया कि लोगों को अपनी ज़िंदगी में लाने के लिए उसे किस चीज़ की ज़रूरत है। उसने लोगों से बात करते समय अपने हाथ खुले रखना शुरू किया। मैरी को समझ में आया कि खुद को क्लोज रखने की वजह से कैसे दूसरे लोग उससे दूर हो जाते थे। तो जब आप क्रॉस्ड यानी हाथों को मोड़ कर खड़े होते हैं तो यह दिखाता है कि आप क्लोज्ड माइंडेड तरह के इंसान हैं। ऐसा लगता है कि आप गहरी सोच में हैं। क्या आप ऐसे इंसान को डिस्टर्ब करेंगे जो बहुत गहरी सोच में है? शायद नहीं। बस तो ऐसा उन लोगों के साथ भी होता है जो आपको इस तरह देखते हैं, ये सोच करके कि आप बिजी हैं, वो आपके पास नहीं आते। लेकिन जब आप अपनी बाहें खुली रखते हैं तब ऐसा लगता है कि आप बात करने के लिए अवेलेबल हैं। इसलिए ये सिग्नल जाता है कि आप लोगों से मिलने के लिए उत्सुक हैं, जिसकी वजह से वो आसानी से आपके पास आते हैं और फिर आप उनसे मुस्कुरा कर बात कर सकते हैं। अब आगे एफ का मतलब है फॉरवर्ड लीन। मैरी ने जाना कि थोड़ा सा आगे की तरफ झुककर बात करना कितना एनकरेजिंग होता है। जब वो आगे झुककर बात करने लगी तो उसके साथ बात करने वाला इंसान और एक्साइटमेंट के साथ उससे बात करने लगा।
थोड़ा सा झुककर बात करने से सामने वाले इंसान का कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। उन्हें लगता है कि जो वो भी बोल रहा है आप उसमें इंटरेस्टेड हैं, तो ये उन्हें और बात करने के लिए प्रोत्साहित करता है। लेकिन अगर आप आराम से सोफे पर पीछे की तरफ झुककर बात करेंगे तो ये एक बड़ी नाकामयाबी होगी। आपसे बात करने वाला इंसान ये सोच सकता है कि आप बोर हो रहे हैं। हो सकता है कि इस वजह से वो आपके साथ आगे कभी बात ही ना करे। हालांकि आपको अपने कल्चरल डिफरेंस को भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। ज़्यादातर लोगों को क्लोज कॉन्टैक्ट पसंद नहीं होता है, तो आपको उन्हें पर्सनल स्पेस देना होगा। टी का मतलब है टच। किसी से मिलने पर हाथ मिलाना एक फ्रेंडली जेस्चर माना जाता है। बिजनेस मीटिंग के दौरान भी कलीग पहले एक दूसरे के साथ हाथ मिलाकर ग्रीट करते हैं। हालांकि कभी-कभी यह मुश्किल हो सकता है। लोग ज़्यादातर ये सोचते रहते हैं कि उन्हें हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाना चाहिए या नहीं। ऐसा ज़्यादातर तब होता है जब अपोजिट सेक्स आपस में मिलते हैं। एक आदमी हमेशा इस बात को लेकर के नर्वस रहता है कि क्या सामने वाली औरत उसके साथ हाथ मिलाना चाहती है या नहीं। एक औरत को पहले अपना हाथ आगे बढ़ाना बहुत अजीब लगता है। उसे लगता है कि शायद इससे आदमी कोई गलत इशारा ना समझ ले, इसलिए दोनों में से कोई भी हाथ नहीं बढ़ाता है। लेकिन हैंडशेक फिजिकल कांटेक्ट का सबसे फ्रेंडली तरीका है और ज़्यादातर लोग ऐसा करने में कंफर्टेबल फील करते हैं। इसलिए जब आप अगली बार किसी से भी मिलें तो अपना हाथ आगे बढ़ाएं और मुस्कुराएं, वो भी आपसे हाथ जरूर मिलाएंगे। ई का मतलब है आई कांटेक्ट। बात करते समय लोगों से डायरेक्ट आई कांटेक्ट बनाना, यानी सीधे देखने से उन्हें लगता है कि आप उनकी बात सुन रहे हैं। कभी-कभी उन लोगों से आई कांटेक्ट करना मुश्किल लगता है जिनके साथ आप पहली बार मिल रहे हो, लेकिन आपको लगातार उनकी आंखों में देखने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई कंपटीशन नहीं है जिसमें अगर इन, किसी इंसान ने नज़र हटाई तो वो हार जाएगा। कभी-कभी किसी से लगातार आई कांटेक्ट बनाना भी गलत हो सकता है। सामने वाला इंसान इसे रॉन्ग सिग्नल भी समझ सकता है। इसलिए इस चीज़ को धीरे-धीरे करें। किसी से भी आई कांटेक्ट बनाएं और फिर अगर ज़रूरत हो तो अपना ध्यान हटा भी लें। सा, लेकिन सामने वाला बोल रहा हो तो उसकी ओर देखना ना भूलें। सोफेन का लास्ट लेटर है एन, जिसका मतलब है नोट यानी सिर हिलाना। बातचीत के दौरान सिर हिलाने से सामने वाले इंसान को लगता है कि जो भी वो बोल रहा है वो आपको समझ में आ रहा है। इसका मतलब हमेशा ये नहीं होता है कि आप उनकी बात से सहमत हैं।
ये simple सा जेस्चर किसी को बात करने के लिए एनकरेज कर सकता है। इससे उन्हें लगता है कि वो आप तक अपनी बात को पहुंचा पा रहे हैं। हालांकि जब आपको किसी के अप्रूवल के बारे में जानना हो तो बेहतर होगा कि आप उनसे पूछ लें। सॉफ्टन के साथ साथ आपके शब्द और बात करने का लहजा यानी टोन भी मायने रखता है। बातचीत के दौरान ये सभी हाथ मिलाकर के बड़ा रोल निभाते हैं। बस उन्हें ठीक कर लें और आपके पास बात करने के लिए लोगों की कभी कमी नहीं होगी। तो यहाँ तक सीखने के बाद अब अगला चैप्टर है breaking the ice and getting the conversation going. Body language के बाद अगली चीज़ जो आपको सीखनी है वो है ब्रेक the ice, यानी किसी को रिलैक्स्ड या कंफर्टेबल कराने के लिए कुछ कहना या करना। अब बातचीत में इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब है बातचीत शुरू करने के लिए जो रिजेक्शन का शुरुआती रिस्क होता है उसे पार करना। ऐसा करने के पांच बेसिक स्टेप्स हैं। पहला स्टेप्स है कि अपने डर को दूर करना। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि अगर वो पहले हेलो बोलेंगे तो उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाएगा, लेकिन याद रखें कि इस रिस्क को उठाने से आपके दोस्त बनाने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ऐसा करने के लिए बातचीत करने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। खुद पहले बात करने की कोशिश करें, खुद पहले हेलो कहें। हाँ, अगर आपको कोई नज़रअंदाज कर देगा तो आपको अजीब तो लगेगा, लेकिन अगर आप ऐसा करते रहेंगे तो आपका डर धीरे धीरे गायब हो जाएगा। पहली बात करने का एक फ़ायदा ये भी है कि आप जैसा चाहे वैसे बातचीत शुरू कर सकते हैं। अब दूसरा इंसान ये सोचेगा कि आप कॉन्फिडेंट और फ्रेंडली हैं। पहला स्टेप लेने के बाद आप रिजेक्ट होने की उम्मीद कर सकते हैं। आप रिजेक्ट हो सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि कम से कम रिजेक्ट हो। उन लोगों पर ध्यान दीजिए जो बात करने के लिए तैयार हैं, फिर उनके पास जाएं और बात करें। जैसे कि डैन ने बेकी से डांस करने के लिए पूछा। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि बेकी अकेली थी और इस इंतजार में थी कि कोई उसे डांस करने के लिए पूछे। हालांकि रिजेक्शन से स्ट्रेस और बेचैनी बढ़ जाती है, लेकिन आपको उन्हें एक्सेप्ट करना सीखना होगा। अगर आप कई बार रिजेक्ट हुए हैं तो उसे अपने ऊपर हावी ना होने दें। हर रिजेक्शन आपकी गलती से नहीं होता है। दूसरे इंसान के पास आपको रिजेक्ट करने के लिए अपने कारण हो सकते हैं, लेकिन पहला स्टेप लेते रहें। धीरे धीरे आप उन लोगों को चूज करना सीख जाएंगे जो आपसे बात करने के लिए तैयार हैं। दूसरा स्टेप है ऐसे सवाल पूछना जिनका जवाब देना आसान हो। आसान सवाल करने से सामने वाले को लगता है कि आप उनके बारे में जानना चाहते हैं। इस तरह आप उनके बारे में फ्री इंफॉर्मेशन पा सकते हैं। फ्री इंफॉर्मेशन कुछ नहीं है बल्कि बस वो बातें हैं जो कोई भी अपने आप बता देता है। इसे और कंफर्टेबल करने के लिए अपने सवालों में कोई कॉम्प्लीमेंट भी आप जोड़ सकते हैं। जैसे कि आप बोल सकते हैं कि आपका स्कार्फ बहुत सुंदर है, ये कहाँ से लिया।
इससे सामने वाला इंसान कॉन्फिडेंस महसूस करेगा, वो आपसे बात करना चाहेंगे। दूसरा कॉम्प्लीमेंट ये भी हो सकते हैं कि आप पूछ सकते हैं वो क्या कैरी कर रहे हैं। वो एक किताब, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट या फिर एक टेनिस रैकेट भी हो सकता है। आपको पता है उस चीज़ के साथ जरूर कोई कहानी जुड़ी होगी। उनसे उस कहानी के बारे में पूछें, इससे बातचीत आसानी से शुरू हो जाएगी। आप किसी अजनबी से भी आसान सवाल कर सकते हैं, जैसे कि रास्ता पूछना या फिर टाइम पूछना। इससे आपको बातचीत के शुरुआती ऑकवर्डनेस से बचने का मौका मिलेगा। हालांकि आसान सवाल दो तरह के हो सकते हैं, क्लोज एंडेड और ओपन एंडेड। क्लोज एंडेड सवाल वो होते हैं जिनके जवाब में या तो हाँ या ना होता है, या सिर्फ एक या दो वर्ड में भी इसका जवाब दिया जा सकता है, जैसे कि आप कहाँ रहते हैं या आप कहाँ जा रहे हैं। इन सवालों से आप किसी इंसान के साथ ज़्यादा बातचीत नहीं कर सकते। ये बात बस यहीं पर ख़त्म हो जाती है और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज करने का मौका नहीं देते हैं। लेकिन ओपन एंडेड सवाल जैसे कि आप यहाँ कैसे आए या फिर आपने यहाँ काम करना कब शुरू किया, ऐसे सवालों में दूसरे इंसान को अपनी कहानी बतानी होती है। उन्हें अपने सवाल के जवाब के लिए डिटेल में बताना होगा। ओपन एंडेड सवाल उन्हें बातचीत में इन्वॉल्व रखते हैं। आपको इस बात की चिंता हो सकती है कि लोग सोचेंगे कि आप ऐसे सवाल करके उनकी ज़िंदगी में झांक रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप सवाल आसान पूछेंगे तो उन्हें अच्छा लगेगा, उन्हें लगेगा कि आप उनमें ज़्यादा जानने में इंटरेस्टेड हैं। तीसरा स्टेप आता है बातचीत को ध्यान से सुनना। शर्मीले लोग तब टेंस्ड हो जाते हैं जब बात करने की उनकी बारी होती है, इसलिए वे पूरे समय यही सोचते रहते हैं कि उन्हें क्या बोलना है। वे सामने वाले की बात सुनना ही भूल जाते हैं। वे बात सुनना भूल जाते हैं और साथ ही जवाब देना भी। इसलिए इसका उपाय है ध्यान से सुनना। जब आप किसी भी बात को ध्यान से सुनेंगे तो आपके पास बात करने के लिए चीज़ें होंगी। लोग धीरे धीरे बात करते हैं और बीच बीच में रुकते भी हैं, इसलिए कभी कभी आपका मन भटक सकता है, लेकिन सुनते समय ध्यान देने से आप एक अच्छी बातचीत कर सकते हैं। आप अपने खुद के सवालों से भी फॉलो अप कर सकते हैं। उस इंसान से ओपन एंडेड सवाल पूछिए, ये दिखाने के लिए कि आप उनके टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं। उन्हें दिखाने के लिए कि एग्जाम्पल दीजिए कि आप उनके टॉपिक से रिलेट करते हैं। अगर वो अपने पिछले एक्सपीरियंस के बारे में बात कर रहे हैं और अगर आपका अपना कोई एक्सपीरियंस है तो उन्हें ज़रूर बताएं। एक अच्छे लिसनर का मतलब है कि आप बातचीत में पूरी तरह से ध्यान दे रहे हैं, जिससे आप समझ पाएंगे कि सामने वाला क्या कहना चाहता है।
इससे आप दोनों एक सिंक में बने रहेंगे। एक्टिवली बातचीत में इन्वॉल्व होने के लिए दूसरी टिप है फैक्ट्स को समराइज करना। अगर आप फैक्ट्स को समराइज करेंगे तो इससे पता चलेगा कि आप बातचीत के दौरान ध्यान दे रहे हैं और सब कुछ समझ रहे हैं। आखिर में आइसबर्ग स्टेटमेंट पर ध्यान दीजिए। आइसबर्ग स्टेटमेंट वो स्टेटमेंट होते हैं जिससे पता चलता है कि इंसान आपको फ्री इंफॉर्मेशन देना चाहता है, जैसे कि पता है क्या हुआ, या फिर तुम इस बात पर यकीन नहीं करोगे। इन सभी स्टेटमेंट से पता चलता है कि बोलने वाला इंसान आपको और ज़्यादा बताना चाहता है, इसलिए उनसे ओपन एंडेड सवाल पूछते रहें, जैसे कि सच्ची क्या हुआ। और इसी के साथ चौथा स्टेप आता है ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल करना। सामने वाले इंसान को ज़्यादा जानने की कोशिश कीजिए। आप ऐसी बातें बोल सकते हैं, आप इस बारे में कितने अच्छे से जानते हैं, या फिर ये लैपटॉप ना बहुत अच्छा है, आपने ये कहाँ से लिया। तो ये क्लोज एंडेड सवाल के बाद हमेशा एक ओपन एंडेड सवाल भी पूछें। आप कुछ पर्सनल सवाल भी पूछ सकते हैं, लेकिन सामने वाले की फीलिंग के प्रति सेंसिटिव भी रहें। ऐसा करने का सबसे अच्छा तरीका ये पूछना है, मैं आशा करता हूँ कि मैं ज़्यादा पर्सनल नहीं हो रहा हूँ। लेकिन कभी-कभी अगर कोई इंसान पर्सनल सवाल का जवाब नहीं देना चाहता है तो वो उस टॉपिक को बदल देगा, इसलिए उनकी body language को ध्यान से पढ़िए। कुछ सिचुएशन में दोबारा इस बारे में बात नहीं करनी चाहिए। आइस ब्रेक करने का आखिरी स्टेप आता है खुद के बारे में फ्री इंफॉर्मेशन देना। सामने वाले इंसान को खुद के बारे में कुछ बताएं। बेशक आप किसी के साथ भी पहली मुलाकात में अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ सब कुछ नहीं बता सकते, लेकिन आप वो बातें बता सकते हैं जिसे लेकर के आप कंफर्टेबल हैं। अगर कोई आपसे बहुत ज़्यादा ही पर्सनल सवाल करता है तो उसे पोलाइटली मना करना बेहतर है। उसके बाद भी कई टॉपिक है या बातें हैं जिसके बारे में आप बात कर सकते हैं और आइस ब्रेक कर सकते हैं। यहाँ तक करने के बाद में अगला कदम जो आपको लेना है, यानी कि अगला चैप्टर जो आपको समझना है, five seconds to success, the art of remembering names. जरा सोचिए कि कैसा होगा अगर आप किसी ऐसे इंसान से मिले जिसका नाम आपको याद ही नहीं आ रहा है। ये कितना शर्मनाक होगा। उनके साथ बातचीत शुरू करने के लिए आपने जितने भी एफर्ट लगाए हैं वो सब वेस्ट हो जाएंगे। पब्लिक स्पीकर डेल कार्नेगी ने कहा था, किसी भी भाषा में अपना नाम सुनना सबसे अच्छा लगता है। किसी इंसान का नाम याद रखना उसे बेहद खुश करता है, वो इम्पोर्टेंट और स्पेशल महसूस करते हैं। लेकिन किसी इंसान का नाम भूलना कॉमन बात है। इसका कारण यह है कि हम फोकस्ड नहीं होते हैं। जब हमें किसी से मिलवाया जाता है तो उस समय हम बस अपने बारे में सोचते हैं। हम सिर्फ ये सोचते रहते हैं कि हमें आगे क्या कहना है या फिर लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं।
लोगों का नाम याद रखने के लिए इन पांच स्टेप्स को फॉलो कीजिए। पहला स्टेप है इंट्रोडक्शन के समय अपना फोकस बनाए रखें। जब सामने वाला इंसान आपको अपना नाम बताए तब उसकी तरफ ध्यान दीजिए। उस पल में ज़्यादा ध्यान देने के लिए आप उनके साथ हाथ भी मिला सकते हैं। दूसरा स्टेप आता है कि जिस समय वो इंसान आपको अपना नाम बता रहा हो उस समय कोई बात न करें। ध्यान से सुने कि वो क्या कह रहे हैं। अगर आप पहली बार में उसका नाम नहीं सुन पाए हैं तो उनसे अपना नाम दोहराने के लिए कहें। तीसरा स्टेप, उनका नाम जोर से रिपीट करें। नाम दोहराने से आप उसे सुन पाएंगे। इससे उस इंसान को भी लगेगा कि आप उसका नाम याद रखने की कोशिश कर रहे हैं। इससे उन्हें अच्छा लगेगा। और जब आप वो नाम दोहराएंगे तो आप उसे दोबारा सुनेंगे और उसे याद रख पाएंगे। इससे आप आसानी से नाम याद कर पाएंगे। चौथा स्टेप आता है कि किसी दूसरे इंसान के बारे में सोचिए जिसका नाम सेम हो। जैसे कि अगर किसी का नाम बारबरा है तो अपनी आंटी बारबरा के बारे में सोचिए। ये कोई जाना माना सेलिब्रिटी हो सकता है या फिर किसी मूवी का कैरेक्टर। इस तरह जब आप पहली बार उस इंसान से मिलेंगे तो आपको वो फेमस सेलिब्रिटी याद आएगा और साथ ही उस इंसान का नाम भी। पांचवा स्टेप आता है कि जब भी आप किसी इंसान से बात करें तो उसका नाम लें। जब आप बातचीत शुरू करें तो उसका नाम लेकर शुरू करें और उसके नाम के साथ अपनी बातचीत को ख़त्म करें। इससे उस इंसान पर अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। तो ये थी नाम की कहानी इस चैप्टर में। यह बहुत ज़रूरी है। आप इसके बारे में सोचिएगा कि नाम कैसे याद रख सकते हैं। तब तक हम बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर, keeping the conversation going strong. बातचीत शुरू करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन बातचीत कंटिन्यू करने के लिए ज़्यादा कोशिश करने की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पर कुछ टिप्स हैं जो अच्छी बातचीत करने को मेंटेन करने में आपकी मदद कर सकते हैं। पहली टिप है सिचुएशन पर फोकस करें। सिचुएशन पर फोकस करने से आपको बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए कई टॉपिक मिल जाएंगे। अगर आप किसी पार्टी में हैं तो आप उस इंसान के बारे में बात कर सकते हैं जिसने आपको इनवाइट किया है। आप खाने में किसी डिश के बारे में बात कर सकते हैं। आप अपने आसपास की चीज़ें जैसे कि डेकोरेशन के बारे में बात कर सकते हैं। फिर आप सामने वाले इंसान से उसके बारे में पूछ सकते हैं। जब आप ऐसा करते हैं तब आपके पास बात करने के टॉपिक की कभी भी कमी नहीं होगी। बातचीत के दौरान लोग अपने बारे में सोचते रहते हैं, बस यही काम खराब करता है। तो इस बारे में बिल्कुल भी ना सोचें कि आप कैसे दिख रहे हैं या फिर आप इंटेलिजेंट लग रहे हैं या नहीं। बाहरी दुनिया के बारे में सोचें। एग्जाम्पल के लिए आप एक हेल्थ क्लब में हैं। यहाँ पर मैरी नाम की एक लड़की भी क्लब ज्वाइन करने के लिए आई है। आप मैरी से पूछ सकते हैं कि वह इस क्लब को क्यों ज्वाइन करना चाहती है। फिर आप पूछ सकते हैं कि वो कितने टाइम से टेनिस खेल रही है या क्या उसे टेनिस खेलना आता भी है या नहीं।
अब क्लब के स्ट्रक्चर्स या फैसिलिटीज़ के बारे में बात कर सकते हैं। अपने बारे में भी बताएं। मैरी को बताएं कि आप कितने एक्साइटेड हैं। उन्हें अपने फिटनेस गोल्स के बारे में बताइए। तो फिर यहाँ से आप आगे जा सकते हैं। तो इस तरह आप क्लब के अलावा भी बातें कर सकते हैं। अपने काम, आस पड़ोस, अपनी ज़िंदगी और अपने फ्यूचर के प्लान के बारे में बात कर सकते हैं। दूसरी टिप है उनकी लाइफ के बड़े इवेंट के बारे में पता करें। पब्लिक स्पीकर डेल कार्नेगी कहते हैं कि जब आपको सामने वाले इंसान की ज़िंदगी के बड़े इवेंट के बारे में पता हो तब आपकी बातचीत मक्खन की तरह स्मूथ हो जाती है। इन बड़े इवेंट्स को हॉट बटन भी कहा जाता है। हॉट बटन वो टॉपिक्स होते हैं जो किसी को आपसे बात करने के लिए मजबूर कर देते हैं। जैसे ही आप किसी इंसान के हॉट बटन के बारे में बात करते हो तो सामने वाला इंसान आपसे और बात करने के लिए इंटरेस्टेड हो जाता है। आसान सवाल पूछने का मकसद यही है। आसान सवाल पूछने से आप दूसरे इंसान के हॉट बटन के बारे में जान सकते हो और उसके बारे में बात कर सकते हो। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि उनके यूनिक इंटरेस्टेड हैं, इसलिए वे कभी भी बातचीत करने के लिए लोग नहीं ढूंढ पाते, लेकिन यह सच नहीं है। कई लोगों के एक जैसे इंटरेस्ट होते हैं क्योंकि उनकी एक्टिविटीज सेम होती है। आप किसी के पास मौजूद चीज़ों पर ध्यान देकर भी उसके हॉट बटन को ढूंढ सकते हैं। वो एक किताब भी हो सकती है या कोई पर्स भी। उन चीज़ों को ध्यान से देखिए और ज़्यादा जानकारी के लिए ओपन एंडेड सवाल पूछते रहिए। कभी कभी आइसबर्ग स्टेटमेंट की मदद से आप हॉट बटन्स के बारे में जान सकते हैं। प्री इंफॉर्मेशन को ध्यान से सुनिए। अगर कोई किसी टॉपिक के बारे में बता रहा है तो उसे कहिए कि मैं इस बारे में कब से जानता हूँ। इसके अलावा अपनी हॉट बटन्स के बारे में बात करना ना भूलें। सामने वाले इंसान को समझाने के लिए फैक्ट्स, डेट और एग्जाम्पल यूज करें, लेकिन सावधान रहे कि आप सिर्फ अपने बारे में बात ना करते रहें बल्कि सामने वाले की बात को भी सुनें। तीसरा टिप है इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करते समय बैलेंस बनाना। याद रखें कि अच्छी बातचीत तभी होती है जब आप इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करते हैं। यह कोई गेम नहीं है कि जो ज़्यादा बोलेगा बस वही जीतेगा। अच्छी बातचीत तब होती है जब आप अपने पार्टनर को बात करने का मौका देते हैं। तो इसे आप उस गेम की तरह समझिए जिसमें आपका पार्टनर बातचीत शुरू करता है और फिर कन्वर्सेशन बॉल को आपको पास करता है। आप अपने राय और व्यूज के साथ उसे बॉल वापस कर देते हैं। फिर बातचीत की बारी आपकी आती है। जब आप कन्वर्सेशन बॉल से शुरू करते हो फिर आप जवाब देते हो और ये साइकिल चलता रहता है। अच्छी बातचीत में ध्यान से सुनना भी शामिल है। इस इरादे से बात को सुनिए कि आप जान पाएं कि आपके पार्टनर का इंटरेस्ट किस चीज़ में है। उस पर अपना ओपिनियन दीजिए, लेकिन याद रहे कि भावनाओं में बहना नहीं है। आप सामने वाले इंसान को बोर नहीं करना चाहते हैं।
चौथी टिप है कि उन टॉपिक पर बात कीजिए जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। खुद के बारे में बताने के लिए आपको उन्हें अपने व्यूज बताने होंगे। आप सामने वाले को अपने थॉट्स, पसंद और नापसंद के बारे में बता सकते हैं। उन्हें बताइए कि आप क्या पसंद करते हैं और आपके फ्यूचर के क्या प्लान्स हैं। इस तरह वो आपसे रिलेट कर पाएंगे। हालांकि इस इसे इस तरह कीजिए कि सामने वाला अपने ओपिनियन आगे रखने से घबराए नहीं और वो जब ऐसा करे तो उसकी रिस्पेक्ट करें। उन्हें कभी एक बार में अपनी प्रॉब्लम या चिंताओं के बारे में न बताएं, इससे वो इंसान अनकंफर्टेबल हो सकता है। सही समय और सही जगह का इंतजार करें। पांचवी टिप है टॉपिक बदलते रहें। बातचीत के दौरान आपको एक ही टॉपिक के बारे में बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बहुत बोरिंग हो सकता है। अच्छी बातचीत तब होती है जब आपके पास बात करने के लिए कई टॉपिक होते हैं। टॉपिक बदलते रहने से बातचीत का फ्लो बनता है। अगर आपको कभी किसी टॉपिक पर दोबारा बात करने की ज़रूरत लगे तो आप कर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि आपने जो पहले कहा उस पर दोबारा आते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप एक क्लाइंट के साथ डिनर कर रहे हैं, लेकिन आप खाना खाते समय बिजनेस के बारे में बात नहीं करना चाहते, तब आप बातचीत कैसे शुरू करेंगे? मीटिंग से पहले थोड़ी रिसर्च कीजिए, फिर आप अपने क्लाइंट से उसकी पसंद और नापसंद के बारे में पूछ सकते हैं, या आप उनसे पूछ सकते हैं कि दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस के साथ उनका काम कैसा चल रहा है। लेकिन अगर आपके पास अपने क्लाइंट के बारे में कोई जानकारी नहीं है तो उस मोमेंट पे ध्यान दीजिए। जो भी वो कह रहे हैं उसे ध्यान से सुने। हो सकता है कि वो अपनी कोई पुरानी ट्रिप या एक्टिविटी के बारे में बता रहे हों जिससे कि उन्हें खुशी मिली हो। उनकी इस एक्सपीरियंस के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उनके सवाल पूछते रहें। फिर अपने बारे में कुछ बताएं। अगर आप भी वैसा कुछ एक्सपीरियंस कर चुके हैं तो उनके साथ शेयर करें। इससे आपका क्लाइंट आपके साथ रिलेट कर पाएगा। कुछ ऐसे भी मौके हो सकते हैं जहां पर टॉपिक बदलना अनकंफर्टेबल हो सकता है। तो ऐसे समय में आपके माइंड में जो भी आ रहा है उस बारे में बात कीजिए। आप ये मानकर चलिए कि सामने वाले को ये चीज़ पसंद आएगी। तो यहाँ तक जानने के बाद अगला चैप्टर है ओवरकमिंग कॉन्वर्सेशनल हैंगअप्स। डर की वजह से बातचीत किसी गलतफहमी या नेगेटिव रिजल्ट के रूप में ख़त्म हो सकती है। तो जब भी लोगों को लगता है कि उन्हें जज किया जा रहा है तो वो अपने आसपास एक दायरा बना लेते हैं। इन पांच तरीकों से आप जान सकते हैं कि ये डर कौन कौन से होते हैं और साथ ही आप इनसे बचना भी सीखेंगे। Hang up number one, I am right you are wrong.
बातचीत के दौरान ज़्यादातर समय आप देख पाएंगे कि लोग अपने खुद के ओपिनियन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालते हैं। इन लोगों को कॉम्पिटिटिव कॉन्वर्सेशनलिस्ट कहा जाता है। ये ऐसे कमेंट करते हैं कि मुझे लगता है कि आप जो कह रहे हैं वो बकवास है। अब इस बर्ताव से ना दूसरे लोग कभी भी आपके सामने खुलकर बात नहीं कर पाएंगे। अगर आप किसी के भी ओपिनियन के बारे में रूडली बात करते हो तो उन्हें बुरा लगता है। उन्हें ऐसा महसूस होता है कि आप खुद को उनसे बड़ा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। कॉम्पिटिटिव होने से बचने के लिए ऐसा मत सोचिए कि आपको जो भी पता है वो हमेशा सच होता है। हर इंसान का अपना ओपिनियन होता है और उसे अपना ओपिनियन रखने का पूरा पूरा अधिकार है। आप उनके ऊपर अपने व्यूज नहीं थोप सकते। आपको अपने ओपिनियन रखने का पूरा अधिकार है, लेकिन ऐसा करने के लिए आप कह सकते हैं कि मैं इस बात को ना इस नज़रिए से देखता हूँ। Hang up number two, I can read people like a book. जील जो है वो लोगों को उनके कपड़े पहनने के तरीके और उनकी गाड़ी से जज करती है। ये गलत है। ऐसा करके जील सभी लोगों को स्टोरी टाइप यानी बिल्कुल एक जैसा बना रही है। किसी को भी ये पसंद नहीं होता है। बदले में लोग भी आपके साथ ऐसा ही बिहेव करेंगे। किसी इंसान के बारे में कोई ओपिनियन बनाने से पहले उन्हें अच्छे से जानना बहुत ज़रूरी है। साथ ही उन्हें आपको भी जानने का मौका दें। Hang up number three, tell me something I don't know. अगर आप हमेशा ऐसे बिहेव करेंगे जैसे आप सब कुछ जानते हैं तो लोग आपसे चिढ़ने लगेंगे। यह भी सच है कि कुछ चीज़ों के बारे में आप सबसे ज़्यादा जानते होंगे, लेकिन अगर आप दिखाएंगे कि आप हर चीज़ के बारे में सब कुछ जानते हैं तो ऐसा लगेगा कि आप डिंग मार रहे हैं। ये कहना कि आपको कुछ बातों के बारे में पता नहीं है, इसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आपको किसी तरह की मूवी या फिर म्यूजिक के बारे में भी नहीं पता है तो आप सामने वाले इंसान को कह सकते हैं कि आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं। आपसे बातचीत करने वाला इंसान खुशी खुशी आपको सब कुछ बताएगा। लेकिन ज़रा सोचिए कि जिस बारे में आप कुछ नहीं जानते हो उस बारे में आप कहते हैं कि आपको सब पता है तो क्या होगा। दूसरे इंसान को कभी न कभी तो पता चल ही जाएगा और वो समझ जाएंगे कि आपने झूठ बोला था। इस वजह से हो सकता है कि वो आपसे आगे बातचीत ना करना चाहें। Hang up number four, I am boring. अगर आप हमेशा यही कहते रहते हैं कि आप बोरिंग हैं तो ये आप बस पतली गली से निकल रहे हैं। बातचीत को आसानी से अवॉइड करने के लिए आप कह सकते हैं कि आप इंटरेस्टिंग नहीं हैं, लेकिन हमेशा अपने बारे में गलत ना सोचें। अगर आपके पास बात करने के लिए कुछ भी नहीं है तो अपनी ज़िंदगी में हुए बड़े इवेंट पर ध्यान दीजिए और अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बारे में बताएं। फिर आपके पास ढेर सारी बातें होंगी करने के लिए। वैसे अभी ढेर सारी बातें हैं आपको बताने के लिए। तो अगला चैप्टर आता है क्लोजिंग कन्वर्सेशन टेक्स्टफुली।
पहला स्टेप लेने के बाद और दिल से बातचीत करने के बाद अब समय आता है बाय करने का। वैसे गुड बाय बिना अच्छे से करना जरूरी है। इस तरीके से आप और सामने वाला इंसान दोनों बातचीत से संतुष्ट होंगे। बातचीत खत्म करने का सबसे अच्छा तरीका है उसे पॉजिटिव तरीके से खत्म करना। इसमें अजीब सी चुप्पी न आने दे। बातचीत खत्म होने के साइन को समझे, फिर खुद पहल करें और प्यार से बातचीत को खत्म करें और साथ ही आगे बातचीत करने के लिए इनविटेशन को खुला रखें। आप कह सकते हैं कि चलो अगले हफ्ते खाने पर मिलते हैं। इससे आपसे बातचीत करने वाले इंसान को लगेगा कि आप उसके दोस्त बनना चाहते हैं। मान लीजिए कि आप किसी पार्टी में हैं, आप जैक नाम के इंसान से मिलते हैं, वो बहुत शिकायत करता है। उसकी शिकायतें सुनने के बाद आप वहां से जाना चाहते हैं, लेकिन आप ऐसा करेंगे कैसे? सबसे पहले उनके प्रति हमदर्दी दिखाएं। ये दिखाने के लिए आपको उनकी चिंता है, उन्हें दिलासा दीजिए, जैसे कि चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। फिर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराएं। जैक को ये देखकर अच्छा लगेगा कि आप उसे दिलासा दे रहे हैं। उसका नाम लेकर उन्हें गुड बाय कीजिए और चले जाएं। अब मान लीजिए कि आप अपने बॉस से बात कर रहे हैं, वो आपसे फिर से एक्स्ट्रा काम करवाना चाहते हैं। अब आप इससे बाहर कैसे निकलेंगे? सबसे पहले तो उन्हें बताइए कि आप उस दिन एक्स्ट्रा काम नहीं कर सकते क्योंकि आपके कुछ और प्लान्स हैं। अगर फिर भी आपके बॉस जोर दें तो उनकी थोड़ी मदद कर दीजिए। आप किसी दूसरे एम्प्लॉय के बारे में उन्हें सजेस्ट कर सकते हैं। फिर वो संतुष्ट हो जाएंगे कि आपने उनकी सिचुएशन को समझा। बदले में आपके बॉस आपकी सिचुएशन को समझेंगे। उनका नाम लेकर उन्हें जल्दी से गुड बाय कहें और चले जाएं। उस इंसान के लिए जो आपको किसी भी इवेंट में मिला है, आप कह सकते हैं, जूलिया आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, आपसे दोबारा मिलने का इंतजार रहेगा। इससे एक अच्छी दोस्ती की शुरुआत हो सकती है। और इसी के साथ हम पहुंच गए हैं इस समरी के कंक्लूजन पर। तो सबसे पहले आपने जाना कि कैसे body language आप बातचीत में मदद करती है। अगर आपकी body language open है तो लोग आपको अप्रोच करेंगे। दूसरा, आपने आइस ब्रेक करना और बातचीत शुरू करना सीखा। बातचीत शुरू करना मुश्किल है, लेकिन आपको पहला स्टेप लेना होगा। रिजेक्शन से दुख होता है, लेकिन उस समय पर ध्यान दीजिए जब आपको एक्सेप्ट किया गया था। लोगों से आसान सवाल पूछिए और ओपन एंडेड सवालों के साथ बातचीत को आगे बढ़ाते रहें। तीसरा, अपने नाम याद रखना सीखा। नाम याद रखना आपके बहुत काम आएगा। जब आप बात करने वाले इंसान का नाम याद रखते हैं तब उन्हें अच्छा महसूस होता है। इस तरह वो आपसे बात करना चाहेंगे। चौथा, आपने सीखा कि बातचीत को कैसे कंटिन्यू रखा जा सकता है। सामने वाले को ज़्यादा जानने की कोशिश कीजिए, कुछ पर्सनल सवाल भी पूछिए, फिर कुछ अपने बारे में बताइए।
पांचवा, आपने बातचीत के दौरान दायरे को मिटाना सीखा। कभी ऐसा मत दिखाइए कि आपको सब कुछ पता है। ये आदत लोगों को पसंद नहीं आएगी, बल्कि उनके ओपिनियन को समझिए, अपने ओपिनियन को भी पोलाइटली सामने रखें। छठा, आपने सही तरीके से बातचीत को ख़त्म करना सीखा। बातचीत को पॉजिटिव नोट पर ख़त्म करने से दोनों लोगों को संतुष्टि मिलती है। अंत में दोबारा बात करने का मौका भी खुला रखें। इस तरह आप दोस्त बना सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इस समरी को पूरा करने के बाद आपको अच्छा महसूस हुआ होगा। अब आप लोगों से बात करने में कॉन्फिडेंस महसूस करेंगे। हो सकता है कि आप नई जॉब शुरू करें या फिर नए स्कूल में पढ़ने जाएं, या फिर हो सकता है कि आपको अगले हफ्ते किसी पार्टी में जाना हो। तो इस समरी में बताई गई टूल्स को फॉलो करें और अपनी ज़िंदगी के हर पल को भरपूर जिए। तो बाहर जाइए, लोगों से मिलिए, अपने ऑरा को लोगों को अट्रैक्ट करने दें और फिर उनसे बात करें। अब आपके पास पावर है, तो दोस्त बनाने और बातचीत शुरू करने के किसी भी मौके को हाथ से ना जाने दें। तो इसी के साथ ये समरी यहीं पर कंप्लीट होती है। इस समरी के बारे में आपकी राय क्या है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। इंतज़ार है आपके कमेंट्स का। वैसे आपका कोई पर्सनल एक्सपीरियंस है तो वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। बहुत जल्द एक नई बुक समरी के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक रखिए अपना बेहतर ख्याल, सुनते रहिए समरी for you और लर्निंग को अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।